नमस्कार आप सभी को, मैं लाया हूं कुछ आपके लिए साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्न चंडीगढ़ चपरासी भर्ती के लिए। ये वन लाइनर क्वेश्चन है और वन लाइनर क्वेश्चन सबसे जल्दी और अच्छे से याद होते हैं और ये वही वन लाइनर क्वेश्चन है जो बार बार रिपीट भी हुए हैं। और इनका स्टैंडर्ड मैं आपको बता दूं, सिक्स्थ क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक के ये क्वेश्चन है। आपको ये जरूर याद करने चाहिए और इस वीडियो को कम से कम एक से दो बार जरूर देखें। तो चलिए चलते हैं। बत्ती वाले स्टोव में केरोसिन के बत्ती के ऊपर चढ़ने का कारण है पृष्ठीय तनाव। द्रव बूंद की संकुचित होकर न्यूनतम क्षेत्र घेरने की प्रवृत्ति का कारण क्या होता है? पृष्ठीय तनाव। कोशिका नली में जल का ऊपरी सतह होता है अवतल। पारे की ऊपरी सतह होती है उत्तल। पानी में केरोसिन तेल का छिड़काव करने से इसका पृष्ठीय तनाव घट जाता है। द्रव का घनत्व बढ़ने पर कोशिका नली में कम चढ़ता है। इस कारण पानी कांच को भिगोता है असंजक बल के कारण। समुद्र में लहरों को शांत करने के लिए तेल क्यों गिराया जाता है? पृष्ठीय तनाव को कम करने के लिए। जब शुद्ध जल में डिटर्जेंट डाला जाता है तो पृष्ठ तनाव घट जाता है। गर्म सूप स्वादिष्ट क्यों लगता है? पृष्ठ तनाव कम होने के कारण। लालटेन की बत्ती में मिट्टी का तेल बराबर ऊपर चढ़ता रहता है कोशिकित्व के कारण। साबुन द्वारा निर्मलन का सिद्धांत है पृष्ठीय तनाव। जब ब्रुश को पानी में डुबोती है तो उसके कण आपस में किस कारण चिपक जाते हैं? पृष्ठीय तनाव के। श्यनता गुणांक की बीमा है M L minus one T minus one. श्यनता गुणांक का मात्रक है। एक आदर्श तल की श्यनता होती है शून्य। ताप बढ़ने पर द्रव की श्यनता घट जाती है। ताप बढ़ने पर गैस की श्यनता ताप बढ़ने पर गैस की श्यनता बढ़ती है। गाढ़े द्रव में श्यनता अपेक्षाकृत होती है अधिक। तरल के प्रवाह की दर मापी जाती है वेंचुरीमीटर से। बहुत इंपोर्टेंट लाइन है ये। आंधी आने पर छप्पर का उड़ना किस सिद्धांत पर आधारित है? बर्नौली का सिद्धांत। ठंडे देशों में झीलों के जम जाने के पश्चात भी जलीय जंतु जिंदा रहते हैं क्योंकि बर्फ के नीचे जल चार डिग्री सेल्सियस पर रहता है। पानी का घनत्व महत्व होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। हुक का सिद्धांत है प्रत्यास्था से। प्रतिबल का मात्रक है न्यूटन मीटर सेकंड। पेंडुलम का आवर्तकाल होता है दो सेकंड। एक दोलन पूरा करने में लगा समय कहलाता है आवर्तकाल। कंपन करने वाली वस्तु की कंपन करने वाली वस्तु एक सेकंड में कितना कंपन करती कहलाती है आवृत्ति। सरल आवर्त गति निष्पादन करने वाले तंत्र का आवर्तकाल निर्भर करता है बल नियंत्रक पर। आवृत्ति का मात्रक है हर्ट्ज।
सरल आवर्त गति में गतिशील कण के महत्व विस्थापन पर त्वरण का मान होता है शून्य। इनको आप छोड़ दीजिए, यंग प्रस्थता वाला, यंग प्रस्थता दोनों। झूला झूलते कोई झूले पर खड़ा हो जाता है तो इसका आवर्तकाल घट जाता है। यदि झूले पर एक व्यक्ति के स्थान पर दो व्यक्ति बैठ जाएं तो आवर्तकाल अपरिवर्तित रहेगा। सर्वाधिक प्रत्यास्थता होती है स्टील में। यदि खोखले गोलक में पारा भरा हुआ इसमें से आधे पारे को निकाल दिया जाए तो आवर्तकाल बढ़ जाएगा। एक दोलन करते समय लोलक की स्थित ऊर्जा कहाँ पर अधिकतम होगी? चरमावस्था। मानव शरीर का तापमान 98.6 फ़ारेनहाइट स्केल पर यह कितना होगा? सैंतीस डिग्री सेल्सियस। फ़ारेनहाइट मापक्रम पर सामान्य वायुमंडलीय दाब पर उबलते पानी का ताप होता है 212 डिग्री फ़ारेनहाइट। किस बिंदु पर फ़ारेनहाइट तापक्रम सेंटीग्रेड तापमान का दुगना होता है? 160 डिग्री सेल्सियस। जब गर्म पानी को मोटे कांच के गिलास के ऊपर छिड़का जाता है तो वह टूट जाता है, कारण अचानक ही गिलास विस्तारित हो जाता है। जल को जीरो डिग्री सेल्सियस से दस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन पहले घटता है और फिर बढ़ता है। यदि जल को 10 डिग्री सेल्सियस से जीरो डिग्री सेल्सियस तक ठंडा किया जाए तो जल का आयतन 4 डिग्री सेल्सियस तक तो कम होगा, फिर बढ़ेगा। साइकिल ट्यूब अधिकांशतः गर्मियों में क्यों फटते हैं? गर्मी के कारण ट्यूब में हवा का दबाव बढ़ जाता है। शीशे की छड़ जब भाप में रखी जाती है इसकी लंबाई बढ़ जाती है परंतु इसकी चौड़ाई अव्यवस्थित होती है। लोलक घड़ियां गर्मियों में सुस्त क्यों हो जाती हैं? लोलक की लंबाई बढ़ जाती है। जमी झील के अधः स्रोत में जल का तापमान होगा चार डिग्री सेल्सियस। जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है तो उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है क्योंकि पानी जमने पर फैलता है। अत्यधिक शीत ऋतु में पहाड़ों पर पानी की पाइपें लाइनें फट जाती हैं, इसका कारण है पाइप में पानी जमने से फैल जाता है। दो रेल पटरियों के मध्य जोड़ कर एक छोटा सा स्थान क्यों छोड़ा जाता है? क्योंकि धातु गर्म होने पर फैलती है तथा ठंडी होने पर संकुचित होती है। ऊष्मा के संचरण की किस विधि में पदार्थ के अणु एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्वयं नहीं जाते? चालन द्वारा। द्रवों तथा गैसों के ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि द्वारा होता है? संवहन। विद्युत केतली में पानी किस कारण गर्म होता है? संवहन के कारण। इसको याद कर लेना भैया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
ऊष्मा के स्थानांतरण की किस विधि में माध्यम आवश्यक नहीं है? विकिरण में। धातु की चायदानियों में लकड़ी के हैंडल क्यों लगे होते हैं? क्योंकि ये ऊष्मा के कुचालक होते हैं। ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक चांदी। बोलोमीटर एक यंत्र है जो मापता है ऊष्मीय विकिरण। कमरे में ताप, कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोल दिया जाता है तो कमरे का ताप बढ़ जाता है। ये क्वेश्चन ग्रुप डी का फेवरेट है, बार बार पूछा जाता है। खाना पकाने के बर्तनों के नीचे बाहरी हिस्सा काला क्यों छोड़ा जाता है? काली सतह ऊष्मा की अच्छी अवशोषक होती है। आणविक संवहन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? संवहन। सूर्य विकिरण का कौन सा भाग सोलर कुकर को गर्म कर देता है? शरीर की ऊष्मा को बाहर जाने से रोकता है। सुबह का सूरज इतना गर्म नहीं होता जितना दोपहर का, क्योंकि सुबह के समय सूर्य की किरणों को अंतरिक्ष में अधिक दूरी तय करनी पड़ती है। ग्रीष्मकाल में हमें ग्रीष्मकाल में हमें सफेद वस्त्र धारण करने की सलाह क्यों दी जाती है? क्योंकि सफेद वस्त्र ताप का अवशोषण करते हैं। ऊनी कपड़े सूती वस्त्रों की अपेक्षा गर्म होते हैं क्योंकि वे ताप के अच्छे रोधक होते हैं। अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक होते हैं, यह नियम है। किरचॉफ का नियम। किसी कृषिका किसी कृष्णिका के एकांक पृष्ठीय क्षेत्रफल से प्रति सेकंड उत्सर्जित विकिरण ऊर्जा उसके परम ताप के चतुर्थ घात के अनुक्रमानुपाती होती है, यह नियम है स्टीफन का नियम। ये वन लाइनर क्वेश्चन है, मैंने इसलिए करवाए हैं आपको। ये वन लाइनर क्वेश्चन जल्दी याद होते हैं, इसीलिए आप इस वीडियो को कम से कम एक से दो बार सुबह सुबह देखें और खासकर इन क्वेश्चनों को लिख भी लें, तभी आप अच्छे से एग्जाम की तैयारी कर पाएंगे और इस सरकारी नौकरी को प्राप्त कर पाएंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल ना जाएं और कमेंट में बताएं कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। मैं इंतजार करूंगा आपके कमेंट का, और आपको पता है मैं आपके हर कमेंट का जवाब देता हूं। वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल ना जाएं भैया, मैं आपके लिए तन मन धन से लगाऊं, तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।